सभी को नमस्कार, प्रणाम, आदाब और सत श्री अकाल। मैं उर्वशी आप सभी का हमारे चैनल Bhartiya Media पे स्वागत करती हूँ। अफगानिस्तान पर Taliban के कब्जे के बाद पूरी दुनिया खौफ में है और सभी देश अपने नागरिकों को किसी भी तरह वहां से निकालने में जुट गए हैं। भारत ने भी रविवार को 129 भारतीयों की एयर इंडिया के विशेष विमान के जरिए काबुल से रेस्क्यू किया है। कुछ देश तो Taliban सरकार को मान्यता देने के खिलाफ है, जबकि चीन Taliban के साथ दोस्ती करना चाहता है। इसके अलावा Taliban की दौलत पर भी चीन की नजर है। ड्रैगन के कई प्रोजेक्ट अफगानिस्तान में शुरू हो सकते हैं और पुनर्निर्माण के नाम पर वह अपने कारोबार को बढ़ावा देना चाहता है। ग्लोबल टाइम्स के मुताबिक चीन का साफ मानना है कि Taliban को मान्यता देने में किसी तरह का कोई नुकसान नहीं है और जो लोग ऐसे नहीं करना चाहते हैं उन्हें शायद विदेश नीति की समझ नहीं है। चीन ने काबुल में अपने मौजूदगी बढ़ाने की कोशिश काफी पहले से शुरू कर दी थी। इसी मकसद से 28 जुलाई को चीन के विदेश मंत्री वांग यी ने Taliban के डेलीगेशन से मुलाकात भी की थी और इस बैठक में तालिबानी नेता मुल्ला अब्दुल गनी बरादर भी शामिल हुआ था। ऐसा तब किया जा रहा है जब दुनिया के कई मुल्क Taliban को आतंकी संगठन मानते हैं और खुलकर उसकी खिलाफत करते आए हैं। दरअसल अफगानिस्तान में प्राकृतिक खनिजों का भंडार है जिस पर चीन की नजर है। वहां डेवलपमेंट के नाम पर चीन अपनी घुसपैठ करेगा जिससे वहां के भंडार को लूटने में मदद मिल सके। आपके क्या विचार हैं हमारी इस शॉर्ट न्यूज के बारे में? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।